दोस्तों नमस्कार, मैं हूं पवन कुमार सिंह और आप देख रहे हैं bihar story media का dhandha paani vlog। और आज लेकर के आए हैं murga machine पे वीडियो। जो हमारे चिकन लवर्स हैं <laughs> उनके लिए ये एपिसोड बहुत ही मजेदार होगा। और देखिए यहाँ लिखा हुआ goldi murga machine, और इसके बारे में जो है हमारे साथ जो होस्ट अभी जुड़े हुए हैं आ, मिस्टर सिदाक जी, तो वो बताएंगे कि ये goldi murga machine का क्या चक्कर है।
जी सर। सर ये Chicken Defeathering Machine है, जो मुर्गा हम लोग खाते हैं मार्केट में, उसकी जो पंख छुड़ाने की मशीन होती है ना, उसको Chicken Defeathering Machine कहते हैं। ये वही मशीन है।
Chicken Defeathering machine पहली बार मैं देख रहा हूं।
Machine
और ये जो मशीन है इसमें यानी कि मुर्गा डालेंगे और इसके जो विंग्स होते हैं, जो पंख होते हैं, वो जिसको आमतौर पे जो आप चिकन शॉप में हम लोग देखते हैं कि उसको छुड़ाने में काफी वक्त जाया होता है, तो उसमें डाल देंगे तो वो खुद ब खुद डिफीदर कर देगा।
पंख। जी जी। बस एक से एक से डेढ़ मिनट में दो से तीन मुर्गे की आप पंख छुड़ा सकते हैं इस मशीन में।
एक से डेढ़ मिनट में दो से तीन मुर्गे।
तीन मुर्गे की। इसमें मशीन दो साइज़ की है, एक पाँच मुर्गे की और एक तीन मुर्गे की, और वो है तीन मुर्गे की।
अच्छा अच्छा, ये वाली है पांच मुर्गे, ये है तीन मुर्गे की।
जी जी।
भाई वाह, यानी कि जो चिकन शॉप जहां पर है उनके लिए तो बड़ी काम की चीज है सिद्धार्थ जी ये।
मतलब जिसमें जो समय जाता था, जैसे मान लीजिए किसी दुकानदार के पास आ गया शादी का ऑर्डर और सौ किलो दो सौ किलो मुर्गा देना है, उसमें चार पांच आदमी लगे रहते हैं कि पंख छुड़ाना है फिर काटना है, तो ये पंख छुड़ाने का काम उनका मतलब ना के बराबर हो जाएगा।
हाँ, हाँ। ना करो।
इसमें समय नहीं लगता, बिल्कुल समय नहीं लगता।
कम समय में ज्यादा माल निकालना है अगर,
कम समय में ज़्यादा माल निकालना है और अपनी प्रोडक्शन कैपेसिटी को बढ़ाना है, ऑर्डर कंप्लीट करना है, तो इसके लिए Chicken Defeathering Machine हर जगह लगती है।
सही बात।
जी जी।
और अब बता दें कि देखिए, अब हमको लगता है कि इंडिया एक यहाँ पर मांसाहारी देश बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो आंकड़े बताते हैं ना सर कि दस में से छह मांसाहारी है <laughs> तो बहुमत मांसाहार का है, और उसमें भी सबसे ज्यादा मोहब्बत जो है चिकन खाने वाले की है।
जी जी। जी जी। जी।
सबसे ज्यादा यहाँ मांस अगर जो खाते हैं लोग वो चिकन का ही खाते हैं।
वो चिकन ही चिक चिकन ही खाते हैं।
तो ऐसे में ये एक चिकन जो मीट का बिजनेस है वो तो बहुत मतलब अच्छा बिजनेस है। बहुत लोग अगर इस मशीन के जरिए भी अगर अगर अपना शॉप खोलना चाहे तो थोड़ा सा स्मार्ट दिखेंगे, थोड़ी सी और हाइजीन आएगी, बढ़िया स्मार्टनेस से उसको कटिंग कर पाएंगे।
जी जी। लोग इस मशीन में छिलने का पैसा भी अलग से लेते हैं, दस रुपये पर मुर्गा।
अच्छा, छीलने का पैसा होता है
हाँ, छिलने का पैसा होता है। इसमें जो क्लीनिंग होती है ना, जैसे आप नॉर्मल हाथ से जो क्लीनिंग कीजिएगा वो उतनी बढ़िया से नहीं रहेगी, कहीं कहीं वो पंख फेदर रह ही जाते हैं, चमड़ी को चिपकी रहती है।
जी। कभी कभी क्या होता है कि लोग बोलते हैं कि स्किन के साथ मीट चाहिए, और ऐसे जनरली मार्केट में स्किनलेस मिलता है, और जब स्किन के साथ मीट मंगाओ तो उसके लिए दस बीस रुपए एक्स्ट्रा देना पड़ता है, यानी कि वो महंगा भी आता है।
स्किन के साथ में चाहिए, स्किनलेस मिलता है। जी जी। एक्स महंगा भी आता है। वो इसी मशीन में होता है, जो फेदर अच्छे से क्लीनिंग करते हैं ना, इसी को होता है, इसी मशीन में हो पाएगा वो चीज़।
अच्छा, वाह क्या बात है, तो बहुत बढ़िया। तो ये गोल्डी कौन है सर?
ये गोल्डी जी मेरे पापा का नाम है, पिताजी का नाम है।
अच्छा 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 अच्छा, चलिए बहुत बढ़िया। और देखिए आ, ये भारी भी उतनी नहीं है
ये इसमें एक्चुअली मोटर लगी हुई नहीं है, इसमें दो साइज़ की मशीन है, जैसे ये तीन मुर्गे की है और ये पांच मुर्गे की है।
जी। हम्म
तीन मुर्गे के अंदर हाफ एचपी मोटर रहेगी और पांच मुर्गे के अंदर एक एचपी की मोटर रहेगी।
हम्म हम्म।
मोटर जो हम देते हैं क्रॉम्पटन की मोटर देते हैं।
अच्छा, इसमें ये वाली छोटी तीन मुर्गे की है, आ, इसमें कितना बताया आपने?
तीन मुर्गे की। ये आपको हाफ एचपी की मोटर इसमें डलेगी।
हाफ एचपी की मोटर।
जी, और ये आपकी पाँच मुर्गे की है, इसमें एक एचपी की मोटर डलेगी।
अच्छा, तो अब आ जाते हैं थोड़े से मुर्गे पे बात कर ले कि मुर्गा किसी साइज का भी डाल देंगे तो इसमें उसको डिफीदर कर देगा।
जैसे इसमें जो 700-800 ग्राम का मुर्गा होता है, पाँच मुर्गे के अंदर वो पाँच मुर्गा डलेगा और तीन मुर्गे के अंदर वो तीन मुर्गा रहेगा।
जी। हम्म।
ऐसा नहीं कि अगर आपके पास एक मुर्गा है तो आप क्लीनिंग नहीं कर सकते हैं, इसमें एक मुर्गा डाल के भी क्लीनिंग कर सकते हैं।
हम्म, हम्म।
और वही अगर दो किलो का मुर्गा हो सकता है कि वो तीन ही मुर्गे जाएँ, वो साइज़ पे डिपेंड करता है।
अच्छा जी। और इसमें अंदर में जो है ये, अ, रबड़ के ये सब बने हुए हैं ना?
हाँ, ये रबड़ के बने हुए हैं, इसी के अंदर है ना नीचे वाला ये सामान जो है ना ये घूमता है ऐसे राउंड, तो ये राउंड घूमता है तो इसी में मुर्गा राउंड एंड राउंड घूम के कारण इसमें रगड़ा करके एक मिनट जब मैक्सिमम है।
हम्म। हम्म। जी जी। कितना? डेढ़ मिनट में छील लेता है मैक्सिमम है।
हाँ हाँ
अरे वाह। अच्छा, डालने से पहले भी कुछ प्रक्रिया होता है कि मैं सीधे मुर्गा काटा और मतलब उसको हलाल किया चाहे जो भी किया <laughs> उसको डाल दिया कि क्या प्रोसेस है क्या?
हाँ हाँ। नहीं नहीं, मुर्गा मुर्गा क्या बोलते हैं, काटने से पहले उसको क्या करता है, गर्म पानी में डुबाया जाता है, जिसके कारण उसकी जो जो स्किन है वो थोड़ी नरम हो जाए।
हाँ। अच्छा अच्छा। जी जी।
तो और इस मुर्गे की मशीन के अंदर हम जब डालें तो वो उसको आराम से क्लीनिंग करने में कोई दिक्कत नहीं हो।
हम्म, हम्म। अच्छा, यानी कि वो कंपलसरी है कि उसको थोड़ा सा बॉइल्ड पानी में डुबा के निकालना पड़ेगा।
कंपलसरी है गर्म पानी। जी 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 जी। अब उसको हल्का बॉयल पानी में डुबा के डालना है, उसके बाद जब चलने लगेगा तो आपको खुद दिखने लगेगा स्किन उतर रही है।
हम्म, हम्म।
हल्का हल्का पानी ऊपर से भी देते रहें ताकि आपके इसमें नाली बनी हुई है यहाँ पे, तो ये नाली से एक्स्ट्रा जो फेदर होंगे वो निकल जाएंगे नीचे।
हम्म, हम्म। अच्छा।
और ये मशीन, जैसे इस मशीन में पानी का बहुत काम होता है, तो हमने एक काम सेफ्टी के लिए क्या किया हुआ है, इसके नीचे ही साइड में यहाँ मोटर डलती है।
अच्छा, और फिर हम्म, हम्म।
तो हमने क्या दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे मशीन के नीचे एक प्लेट लगा दी है एल्यूमिनियम की, तो इससे ये बेनिफिट है कि अगर आपके मशीन के अगल बगल जो पानी गिरेगा वो मोटर पे डायरेक्टली नहीं जाए।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा।
ये सब बेनिफिट है इस मशीन का।
अच्छा, ये सब हो गया।
हाँ।
चलिए, ये तो मशीन के बारे में सर बहुत बढ़िया मशीन है, बहुत पसंद आई। <clears throat> इसकी प्राइस की बात करें तो क्या पड़ती है goldi murga machine की कीमत?
जैसे गोल्डी जी murga machine की कीमत थ्री बर्ड्स की आपको आती है सोलह हज़ार रुपये विथ मोटर, सोलह हज़ार रुपये, हाँ With motor.
इसकी सोलह सोलह हजार रुपये। अच्छा, with motor.
और ये आप पाँच मुर्गे की आती है इक्कीस हज़ार रुपये with motor.
Hmm. With motor.
Motor इसमें जो है वो क्रॉम्पटन की हमने डाली।
मोटर लेना कंपलसरी है कि विदाउट मोटर भी ले सकते हैं?
अगर आप विदाउट मोटर लेंगे तो दोनों छोटी वाली मुर्गा में पैंतालीस सौ रुपये और बड़ी वाली मुर्गा में साढ़े छः हज़ार से सात हज़ार के बीच में अप्रॉक्स आपका रेट कम हो जाता है। लेकिन मोटर हमसे लेने का रीज़न क्या है, हम जो मोटर लगा के दे रहे हैं वो क्रॉम्पटन की दे रहे हैं, तो इससे ये बेनिफिट है कि आपको मान लीजिए अगर कहीं भी लेके जाते हैं पूरे इंडिया में क्रॉम्पटन का सर्विस सेंटर हर जगह है।
हम्म, हम्म।
हम जो फिक्सिंग करके देंगे हम हमको पता है कि किस तरह से लगानी है। आप अगर वहाँ लेके जाएँ हो सकता है वो लगाने में थोड़ी प्रॉब्लम आए, क्योंकि इसके अंदर मोटर की चाल पलटी जाती है, सब आदमी को मोटर की चाल पलटी करने नहीं आती है, इसलिए आप कोशिश कीजिए कि आप मेरे साथ मोटर के साथ ही लीजिए।
अच्छा, सही बात है।
मोटर क्रॉम्पटन की दी गई है, इससे ये बेनिफिट है कि आपको सर्विस पूरे इंडिया में मिलेगी।
अच्छा, इसमें तो सर वैसे तो खराब होने वाला कुछ मुझे सामान दिख नहीं रहा है, वो रबड़ की लगी हुई है जो छीलने वाली, तो यही इसमें खराब हो सकती है और मोटर खराब हो सकती है।
बस आप अगर मान लीजिए पूरे अगर आप मोटर ही खराब हो सकती है और उसमें कुछ खराब होगा नहीं, ये रबड़ है, आप इसको साथ में एक पैकेट हमेशा मंगवाइए ताकि क्योंकि इस रबड़ ही कटते हैं और कुछ कटवाएगा नहीं।
हम्म। अच्छा, खुद भी ये निकाल के, अ, कस सकते हैं।
ये सेल्फ है, कुछ करना ही नहीं है, अपने लगा सकते हैं रबड़ आप।
अच्छा अच्छा, ये पूरा सब स्टेनलेस स्टील है सर, तो, तो इसमें कोई खराब और होने वाली आ, बात ही नहीं है, बड़ा मस्त टाइप का है।
पूरा स्टेनलेस स्टील है नीचे तक, कुछ खराब होने चाहिए नहीं। जी जी।
और एक बात और बता दें, प्रश्न आते रहता है दिमाग में कि जनरली ब्रॉयलर वाले तो जो है पंख निकालने थोड़े आसान होते हैं, लेकिन वहीं अगर देसी मुर्गा हो, सोनाली हो या फिर एफएफजी हो तो उसके थोड़े से ना हार्ड होते होंगे, तो क्या वो निकाल देगा?
हाँ। हाँ। हार्ड ये निकाल देता है। ये सब सभी तरह के मुर्गों के पंख, बस वही है कि आपको थोड़ा सा टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा।
सभी तरह के मुर्गे को थोड़ा सा टाइम ज्यादा लगेगा।
वो सारा आपको खेल है कि आपको पता करना है कि आपका मुर्गा का ज़्यादा हार्ड स्किन है तो उसको थोड़ा डुबा के थोड़ा देर पानी में, गर्म पानी में ज़्यादा देर रखें, और कुछ नहीं है।
अच्छा,
मशीन का काम है निकाल देना।
ओके, वाह क्या बात है।
जी जी।
मतलब उसमें थोड़ा सा ज्यादा टाइम उसको गर्म पानी में रखेंगे और मुलायम हो जाएगा, तो कड़कनाथ भी इसमें निकल जाएगा।
निकाल नि, निकल जाएगा सर, निकल जाएगा।
<laughs> चलिए बहुत बढ़िया जानकारी दी। और इससे रिलेटेड और भी, क्योंकि इसमें दो ही मशीनें आती हैं कि और भी कोई मशीनें आती हैं बड़ी, पांच मुर्गे से भी अधिक वाली आती है?
जैसे और बड़ी भी आती हैं। हाँ, बीस मुर्गे की, चालीस मुर्गे की, पूरी फुल्ली ऑटोमेटिक प्लांट भी आती है।
अच्छा, आपके पास सारे अवेलेबल हो जाएंगे ना?
मेरे पास ऐसे तीन और पाँच वाला हमेशा उपलब्ध रहता है, बीस वाला हम लोग ऑर्डर पे
जी, और भरे पड़े हैं इनके यहाँ भाई, यहाँ तो पहाड़ बना रखा है, पीछे भी उधर है, मतलब एट अ टाइम अभी सौ मशीनें इनके गोदाम में है। तो चलिए बहुत शुक्रिया सर कि ऐसी ऐसी जानकारियां भी दी, क्योंकि मशीन का ज़माना है, हर काम के पीछे अगर मशीन ना हो तो वो काम बहुत बेहतर नहीं हो सकता।
बहुत मुश्किल। हाँ, समय भी खाता है और बेहतर भी नहीं हो सकता उसको।
हाँ, तो चिकन जो बनाते हैं, कटर्स हैं, जो इनका मीट शॉप है, उनके लिए एक बेहतरीन हम आज दिखाने का कोशिश किए, एक नया मशीन है जिसको आप इंस्टॉल करें। बहुत ज़्यादा कीमत नहीं है, छोटी वाली से शुरुआत करेंगे तो सोलह हज़ार में बता रहे हैं सर कि सोलह हज़ार में ये अवेलेबल है, लेकिन इस सोलह हज़ार से आपकी आ, समय की बहुत बचत होगी और थोड़ा सा आप यूनिक भी दिखेंगे मार्केट में।
और सर अगर किसी दुकानदार का अगर हर हर दिन सौ किलो कटिंग है, वो एक महीने के अंदर इस मशीन से पैसे निकाल सकता है, क्योंकि दस रुपये पर मुर्गा पे कटिंग वो ले सकते हैं आराम से।
और सोच लीजिए कि मतलब एक दिन में कितने मुर्गे अगर ऑर्डर आ रहे हैं तो कितने सारे तैयार कर देंगे।
जी जी बिल्कुल कर सकते हैं।
अच्छा, एक बात बताएं कि ये अगर बाहर के लोग मंगवाना चाहें यहाँ से दूर दराज आउटर स्टेट पूरे इंडिया में, तो उसके लिए कैसे आप भेजते हैं?
जैसे मैं पूरे इंडिया में सप्लाई कर सकता हूँ, परसों ही गोवा पंजिम में मैंने मशीन भेजी है, तो उसका ये बेनिफिट है, इससे ये कर सकते हैं कि आप जैसे मान लीजिए आप, आप इतनी दूर बैठे हैं, आपको भी मेरे पे ट्रस्ट नहीं कि मशीन आएगी कि नहीं आएगी, तो आप उसमें क्या कर सकते हैं, आप मेरे को पाँच हज़ार एडवांस कर सकते हैं मेरे अकाउंट में, गुरुनानक एंटरप्राइजेज वाले में।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
तो उससे क्या बेनिफिट होगा कि आपको मशीन आपकी वहाँ पे जब ट्रांसपोर्ट में आप पहुँच जाएगी, बची हुई पेमेंट दे करके आप माल रिलीज कर सकते हैं।
अच्छा,
उससे क्या होगा, आपको भी श्योरिटी रहेगी कि मेरा माल आएगा तब हमको पैसा देना है, लेकिन आपको कुछ एडवांस करके आप मशीन अपनी वहाँ तक बुक करा सकते हैं।
वाह, बहुत बढ़िया।
ये भी, ये फैसिलिटी पूरे ऑल इंडिया के लिए है।
चलिए, ये तो बहुत आसान हो जाएगा कि दूर दराज और वीडियो से आप बना करके, मतलब अगर मशीन देखना चाहें उसका डेमो वगैरह तो क्लिप वगैरह भी भेज देंगे ना?
जी जी। मैं आपको एक काम करता हूँ, इसी वीडियो में आप डेमो क्लिप चला दीजिए, मैं आपको वीडियो चल हाँ, तो उनको हाँ, इस्तेमाल करना के लिए आसानी हो जाएगा कैसे इस्तेमाल करना है।
जी जरूर, क्योंकि देखेंगे लोग तो उनको लगेगा कि कैसे आखिर ये काम करती है। हाँ हाँ।
और इस मशीन की एक और चीज़ है कि आपको जब इस्तेमाल करना है, चलते हुई मशीन के अंदर मुर्गा डालना है।
हम्म,
मुर्गा चालू करने के बाद क्या, मुर्गा रखने के बाद मशीन चालू नहीं करनी है, वो इंस्ट्रक्शन यहाँ पे लिखे हुए भी हैं वार्निंग में।
अच्छा, यानी कि स्टार्ट कर देनी है उसके बाद मुर्गा डालनी है, यानी कि ये गोल गोल घूमता रहेगा, उसके बाद वो डाल दीजिए, मतलब मुर्गा डाल के स्टार्ट नहीं करनी है।
उसके बाद मुर्गा डालना है। जी, उसके बाद मुर्गा डालना है।
चलिए,
नहीं, वो स्टार्ट करेंगे तो क्या होगा, उससे मोटर पे थोड़ा इफेक्ट पड़ेगा।
तो सर बहुत बहुत शुक्रिया। और भी कोई क्वेश्चन हो छूट गया हो तो आप ज़रूर इनके नंबर पे कॉल कर लें और स्क्रीन पे भी नंबर चल रहा होगा। मिलते हैं फिर इसी तरह से कुछ यूनिक मशीन को लेकर के। चूँकि जो भी उद्योग करने वाले हैं, रोज़गार करने वाले हैं, उनकी खोज जो है हर फील्ड में जारी रहती है कि कुछ अच्छा स्मार्ट मशीन आए। तो इसी तरह की जो है पेशकश हमारी bihar story media की कोशिश रहती है कि हमेशा लेकर के आए, कुछ नया वीडियो जानकारी दें। मिलते हैं फिर इसी तरह से किसी नए वीडियो में, नए एपिसोड में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।